बिहार पुलिस का एक बर्खास्त सिपाही जो अपने इलाके के लिए रॉबिन हुड बन जाता है और पुलिस की नजर में सबसे बड़ा फ्रॉड। आज पूरा क्षेत्र Bulbul Mishra उर्फ सुधीर मिश्रा को एटीएम बाबा के नाम से जान रहा है, क्योंकि Bulbul Mishra कह लीजिए कि एक इंस्टीट्यूट चलाता है या कह लीजिए कि एक विद्यालय चलाता है जहां पर लोगों को एटीएम मशीन काटने की पढ़ाई कराई जाती है और Bulbul Mishra द्वारा पढ़ाए गए लड़के करोड़ों रुपया अब तक उड़ा चुके हैं। Bulbul Mishra की कहानी खेसारी लाल यादव से भी जुड़ती है और छपरा के रहने वाले Bulbul Mishra वह व्यक्ति हैं जिनके बारे में Khesari खुद कहते हैं कि जब हमारे पास कुछ नहीं था तब Bulbul Mishra पैसा देकर सहायता करते थे और Khesari बुलबुल बाबा कहते हैं। और हमने Bulbul Mishra के बारे में थोड़ी बहुत और जानकारी जुटाई तो पता चला कि अपने इलाके में हर साल गरीब लड़कियों की शादी करवाना Bulbul Mishra का काम है और इसी काम की बदौलत अपने इलाके में Bulbul Mishra बन जाते हैं रॉबिन हुड। लेकिन उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एक एटीएम मशीन को काटकर कुछ अपराधी उसको लेकर फरार हो जाते हैं और फिर पुलिस जिन लड़कों को पकड़ती है उन लड़कों से पूछताछ में पता चलता है कि बिहार का रहने वाला Bulbul Mishra उन्हें ट्रेनिंग दिया करता है। और यहां पर खास बात यह भी है कि Bulbul Mishra की पत्नी रेखा मिश्रा लगातार दो बार से मुखिया हैं। Bulbul Mishra की पहचान सोशल मीडिया पर किसी हीरो से कम नहीं है और आगे हम आपको यह पूरी चर्चित कहानी सुनाएंगे। बाकी हम नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। यह video dream palace marriage hall के द्वारा प्रायोजित है। अगर पटना में आपको किसी की शादी, सालगिरह, रोका, इंगेजमेंट, बर्थडे पार्टी या फिर किसी भी अन्य खास दिन को यादगार आयोजन कराना है तो आप ड्रीम पैलेस में बुकिंग करवाइए, जो सगुना मोड़ पर हाईटेक हॉस्पिटल के पास स्थित है। आपके लिए यहां पर एक बम्पर ऑफर भी है कि आपको सिर्फ खाने के प्लेट का पैसा भरना होगा और हॉल का किराया बिल्कुल मुफ्त होगा। अन्य जानकारी के लिए आप लोग अपने स्क्रीन पर नंबर दिख रहा होगा, उस पर कॉल कीजिए, बातचीत कीजिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। अब आते हैं Bulbul Mishra की कहानी पर। Bulbul Mishra के पिता बिहार पुलिस में सिपाही हुआ करते थे, लेकिन नौकरी में रहते हुए पिता के दुनिया छोड़कर चले जाने के कारण Bulbul Mishra को अनुकंपा पर बिहार पुलिस में सिपाही की मतलब कि कांस्टेबल की नौकरी मिल गई। लेकिन 10 साल में ही Bulbul Mishra ने इसकी कहानी बताई जाती है कि इतना कारनामा कर दिया कि बिहार पुलिस से बर्खास्त कर दिया गया, या कह लीजिए कि Bulbul Mishra को बिहार पुलिस ने कह दिया कि अब नौकरी छोड़कर आप निकल जाइए।
अब बिहार पुलिस में सिपाही रहते हुए Bulbul Mishra पर बहुत सारे आरोप लगे और इसके बाद Bulbul Mishra अपनी आगे की जिंदगी शुरू करता है। लोग बताते हैं कि अगर Bulbul Mishra के क्षेत्र में किसी की तबीयत खराब हो जाए और वह गरीब हो तो Bulbul Mishra के दरवाजे पर अगर वह चला गया तो उसको इलाज मिल जाएगा और यही चीज Bulbul Mishra को उस इलाके में हीरो बना देता है। और इसी की बदौलत Bulbul Mishra की पत्नी रेखा मिश्रा लगातार दो बार से मुखिया है। लेकिन इसके पीछे एक अलग कहानी भी चलती रहती है और Bulbul Mishra पर मूर्ति चोरी से लेकर और कई सारे आरोप लगते रहते हैं। अब आते हैं एटीएम चोरी वाली कहानी पर। लखनऊ के सुशांत गोल्फ सिटी में एटीएम मशीन काटा गया। एटीएम मशीन से कई लाख कैश लेकर कुछ लड़के फरार हो गए। पुलिस मामले की जांच में जुटी। जांच पड़ताल करते हुए कुछ लड़कों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। जो लड़के गिरफ्तार होते हैं वो कहानी बताते हैं कि छपरा का रहने वाले Bulbul Mishra ट्रेनिंग देते हैं। ट्रेनिंग कैसे? तो लड़के जो कहानी बताते हैं वह सुनकर पुलिस के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। वह लड़के कहते हैं कि पूरा का पूरा एक इंस्टीट्यूट चलता है, एक ऐसा इंस्टीट्यूट जहां पर लड़कों को सिखाया जाता है कि आपको एटीएम मशीन कैसे काटना है। वह लड़के कहते हैं कि पंद्रह मिनट के अंदर एटीएम मशीन काटने की पूरी की पूरी टेक्निक बताई जाती है कि पंद्रह मिनट का बस वक्त मिले और पंद्रह मिनट के वक्त में एक एटीएम मशीन को काटकर उसके अंदर रखा हुआ पूरा का पूरा कैश कैसे गायब कर देना है। अब Bulbul Mishra की तलाश पुलिस कर रही है। Bulbul Mishra के बारे में अब तक जो जानकारी है, जब तक हम वीडियो शूट कर रहे हैं तब तक Bulbul Mishra अब तक पुलिस की पकड़ में नहीं है। अब Bulbul Mishra की एक कहानी भोजपुरी के बड़े सुपरस्टार खेसारी लाल यादव से भी जुड़ती है। खेसारी लाल यादव अक्सर Bulbul Mishra के साथ जब आते हैं बिहार तो दिखते हैं, Bulbul Mishra के साथ ही वो चलते हैं, Bulbul Mishra के साथ कहीं पार्टी करते हैं, कहीं जाते हैं तो Bulbul Mishra के साथ वो आगे पीछे चलते रहते हैं। अब Bulbul Mishra की कहानी है कि खेसारी लाल यादव जब अपने संघर्ष के दिनों में जे, जब खेसारी लाल यादव के पास कुछ नहीं था, तब यही Bulbul Mishra खेसारी लाल यादव को पैसा दिया करते थे। Bulbul Mishra Khesari को सपोर्ट करते थे, पैसा देते थे और इसके बदौलत खेसारी लाल यादव अपने जो आप कहिए कि सिंगिंग के करियर में आगे बढ़े। बाकी अब Bulbul Mishra भी आरोपी हैं। Bulbul Mishra की पत्नी रेखा मिश्रा को भी कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश की पुलिस ने आरोपी बनाया है। अब आगे देखिए कि Bulbul Mishra कब तक पकड़ा जाता है। Bulbul Mishra के पकड़े जाने के बाद से और क्या कुछ कहानी निकलकर सामने आती है, जो भी नई जानकारी, जो भी और नया अपडेट आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।